नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, आज मैं आप सभी लोगों को English grammar past indefinite tense किसे कहते हैं ये मैं आप लोगों को इस video में बताऊंगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe करके बेल आइकन प्रेस जरूर करें। दोस्तों, Past Indefinite Tense, इस टेंस के वाक्यों में काम का करना या होना भूतकाल में पाया जाता है। ऐसे वाक्यों के अंत में आया, गया, खाया, पिया, था, ता, था, ते, थे, ती, थी ऐसे शब्द आते हैं, उन्हें Past Indefinite Tense कहते हैं। Helping verb, subject plus verb का second form plus object, he, she, it singular noun plus I, we, you, they plural noun. First है affirmative sentence. Helping verb, subject plus verb का सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। इसमें एक वचन तथा बहुवचन दोनों में ही सब्जेक्ट के साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है। उदाहरण हम लोग देखते हैं, एग्जाम्पल। पहला एग्जाम्पल, वह मेरे घर आए, they come to my home. Second example, उसने मुझे एक गिफ्ट दिया, he gave me a gift. Third example, Sita ने मधुर गीत गाया, Sita song a sweet song. Second है negative sentence. Helping verb, subject plus did not plus verb का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। इसमें एक वचन तथा बहुवचन दोनों में ही सब्जेक्ट के बाद did not लगाकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को लगाते हैं। यदि वाक्य में कभी नहीं आया हो तो नेवर का प्रयोग करते हैं। नेवर के साथ did not नहीं लगाते हैं, केवल सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब का प्रयोग करते हैं। उदाहरण देखते हैं, हमने फल नहीं खाए, we did not eat fruit. Second example, हम स्कूल नहीं गए, we did not go to school. मैं तुम्हें नहीं चाहती, I did not like you. Third, interrogative sentence. Helping verb, did plus subject plus verb का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अगर वाक्य के बीच में डब्ल्यू एच वर्ड जैसे कब, व्हेन, क्यों, वाई, क्या, व्हाट, कहाँ, वेयर, कैसे, हाउ आदि प्रश्नवाचक शब्द हो तो सबसे पहले इनकी अंग्रेजी, फिर डिड, फिर कर्ता और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। उदाहरण देखते हैं, क्या तुम वहाँ गए, did you go there. Second example, क्या वे तुम्हारे घर गए, did they go to your home. Third example, क्या गीता स्कूल गई, did Geeta go to school. Fourth example, तुम्हारा भाई कल कहाँ गया, Where did your brother go yesterday? Fourth, interrogative negative sentence, helping verb did plus subject plus not plus verb का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट और did not plus subject plus verb का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। उदाहरण देखते हैं। क्या राम नहीं रोया? Did not Ram weep. Second example देखते हैं। क्या तुम वहां नहीं गए? Did you not go there. Third example, क्या सीता ने मधुर गीत नहीं गाया? Did not Sita sings a sweet song. अगर आप लोगों को video acchi lage tu video को like करें, share करें, comment करें और next video के लिए channel को subscribe जरूर करें। Thank you for watching.